नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दिल्ली सरकार अपने स्तर पर जो है पोल्यूशन कंट्रोल के नाम पर दिवाली पे पटाखों पर बैन लगा रही है, तो दूसरी तरफ पराली जलाने की समस्या का कोई समाधान निकालते नजर नहीं आ रही है। पहले जो दिल्ली की सरकार Punjab में जब Congress की सरकार थी उन पर लगातार निशाना साधते थे और ये कहा जाता था केजरीवाल की तरफ से कि दिल्ली का ज्यादातर प्रदूषण होता है उसका कारण Punjab में जलाने वाली पराली है। और इस वक्त सोशल मीडिया पर जो वीडियो सर्कुलेट हो रही है उसमें यह साफ देखा जा सकता है कि Punjab के किसान पराली जला रहे हैं, लेकिन केजरीवाल ने चुप्पी साध रखी है। और इसी पराली के मुद्दे पर अब हरियाणा के गृह मंत्री Anil Vij ने दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal पर जमकर निशाना साधा और ये कहा कि दिल्ली में गला फाड़ कर चिल्लाने वालों की जुबान अब सूख चुकी है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। क्या कुछ और कहा है Anil Vij ने, क्या कुछ केजरीवाल के लिए Anil Vij का जो है बयान है, इसके बारे में विस्तार से जान लेते हैं। पराली विवाद पर एक बार फिर हरियाणा और दिल्ली के मुख्यमंत्री आमने सामने आ चुके हैं। Punjab के पराली जलाने के मामले सामने आने के बाद हरियाणा के गृह मंत्री Anil Vij ने दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को आड़े हाथ लिया है। विज ने तंज कसते हुए कहा कि केजरीवाल जी कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। वे जो है दिल्ली में शोर मचाते थे कि Punjab में पराली का प्रदूषण दिल्ली आ रहा है, लेकिन इस बार एक भी बयान उन्होंने नहीं दिया। आज Punjab में तुम्हारी सरकार है तो आज उस पर कार्रवाई करो। विज ने कहा कि केजरीवाल कहते कुछ है और करते कुछ है, ये आज तक का उनका इतिहास रहा है। वो इतना गला फाड़ फाड़ कर दिल्ली में चीखते थे कि Punjab में पराली जलाने पर सारा प्रदूषण दिल्ली में आ रहा है, लेकिन इस बार उन्होंने एक भी बयान नहीं दिया। विज ने कहा कि अब उनकी जुबान लगता है सूख गई है। इस बार नहीं, जो है उन्होंने कहा कि इस बारे में उनका जो महाज्ञान था उस पर कोई कार्रवाई करते हुए नजर नहीं आ रहे। आज Punjab में आम आदमी पार्टी की सरकार है, आज उस पर आकर कार्रवाई क्यों नहीं करते? ये करते कुछ हैं और कहते कुछ है। तो गृह मंत्री आप देख सकते हैं Anil Vij का ये बयान है जिसमें उन्होंने Arvind Kejriwal पर जमकर निशाना साधा और साफ कहा कि ये करते कुछ हैं, कहते कुछ हैं और आज आम आदमी पार्टी की सरकार है Punjab में तो ये पराली को जिम्मेदार नहीं मान रहे हैं। बता दें कि पराली के मुद्दे को लेकर BJP ने भी इन पर जमकर निशाना साधा था जब पटाखों पर बैन लगाने की बात कही गई थी, क्योंकि जो रिपोर्ट आई थी रिपोर्ट में ये कहा गया था कि अड़तालीस प्रतिशत तक प्रदूषण अगर दिल्ली में होता है उसके पीछे का कारण Punjab में जलाई गई पराली है, क्योंकि उससे काफी ज्यादा प्रदूषण का एक चादर बन जाता है जो चादर दिल्ली को ढक लेता है। अड़तालीस प्रतिशत काफी बड़ा एक मार्जिन है, लेकिन इसके बावजूद Punjab से कई तस्वीरें सामने आ रही है जहां किसान पराली जलाते नजर आ रहे हैं और इस पर किसी भी तरीके की रोक लगाने की कार्रवाई या किसी तरीके का इस परेशानी का सोल्यूशन निकालते हुए केजरीवाल सरकार नजर नहीं आ रही है, जो स्पष्ट तौर पर यह बताता है किस तरीके से अभी अपनी सरकार बन जाने के बाद arvind kejriwal अब इस पूरे मामले को दबाने की कोशिश कर रहे हैं और करते हैं कि कहते हैं कि पराली से नहीं प्रदूषण बल्कि पटाखे से प्रदूषण होता है। वहीं Anil Vij ने महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री शिवराज पाटिल के बयान पर भी पलट, पलटवार किया, जिसमें उन्होंने कहा था कि श्री कृष्ण ने महाभारत में जिहाद का पाठ पढ़ाया था। विज ने कहा कि पाटिल जी ने पता नहीं कौन सा गीता पढ़ ली, गीता में तो इंसान को परमात्मा से मिलने का मार्ग दिखाया गया है। तो ये भी उनका एक तंज था। साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि विज जो है अपनी बातों को सामने रखने के लिए जाने जाते हैं, बड़ी बेबाकी से अपनी बातों को सामने रखते हैं और इस बार पराली के मुद्दे पर उन्होंने arvind kejriwal को, Punjab सरकार Bhagwant Mann को आईना दिखाया है और बताया है कि किस तरीके से अब कार्रवाई करने की जरूरत है जो कि वो नहीं कर रहे। हरियाणा के गृह मंत्री Anil Vij ने अब दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal पर जमकर हमलावर नजर आए। विज ने कहा कि Delhi CM कहते थे कि Punjab में पराली जलाने इसका धुआं दिल्ली की तरफ आ रहा है, लेकिन इस बार उन्होंने इस बारे में कुछ नहीं कहा। बता दें कि जब ये बयानबाजी होती थी उस वक्त प्रदूषण का भी हाल काफी खराब था, दिल्ली में भी कंडीशन काफी खराब थी और उस वक्त arvind kejriwal Congress को, क्योंकि Punjab में सत्तारूढ़ पार्टी Congress थी और Congress को जिम्मेदार ठहराते थे कि Congress इसके लिए कुछ नहीं करती है, खुलेआम पराली जलाई जाती है और इसका प्रदूषण दिल्ली में फैलता है और दिल्ली की जनता को सफर करना पड़ता है। लेकिन आम आदमी पार्टी की सरकार जब से Punjab में बनी है, ना पराली जलाने के मुद्दों पर बात होती है, ना इस परेशानी का सल्यूशन निकालने के लिए किसी भी तरीके की कोई चर्चा होती है। तो आप Punjab में अब उनकी सरकार है, वो कार्रवाई कर सकते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं कर रही है। तो ये बयान है कि इनको चीजें करनी चाहिए, लेकिन ये कुछ भी नहीं कर रहे हैं, ये सब चुपचाप बैठे हुए हैं और बैठकर जो है तमाशा देख रहे हैं। तो गृह मंत्री पराली जलाने के मुद्दे पर कह रहे थे कि ये सारी चीजें, ये बयानबाजी इन्हीं की तरफ से आती थी, लेकिन आज के वक्त में अब इन्होंने चुप्पी साध रखी है पराली वाले पराली वाले मुद्दे पर, अब ये कुछ नहीं कह रहे हैं। तो सिर्फ यही नहीं, पराली का मुद्दा लेकर केंद्र सरकार की तरफ से भी यह मामला उठाया गया था। केंद्र सरकार ने भी इस मामले को लेकर जो है पराली जलाने के मामले पर Punjab के दो जिलों में और देश के पचहत्तर प्रतिशत जो है मामले सामने आए थे। Punjab में खेतों में लगातार जल रही पराली के सवालों के घेरे में मान सरकार नजर आई थी। केंद्र सरकार ने इन पर निशाना भी साधा था। यही नहीं, खरीफ की कटाई शुरू हो चुकी है इस वक्त और इस बीच ठंड की आहट के साथ दिल्ली एनसीआर समेत आसपास के राज्यों में प्रदूषण के स्तर में भी काफी इजाफा देखने के लिए मिल रहा है। अब केंद्र सरकार पराली के मामले में Punjab सरकार को आड़े हाथ लेती नजर आई। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि Punjab सरकार ने खेतों में पराली जलाने की घटनाएं रोकने के लिए पर्याप्त कदम तो उठाए ही नहीं है। केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने चिंता व्यक्त की कि Punjab सरकार राज्य के खेत की आग को रोकने के लिए कार्रवाई करने के सक्षम नहीं है। वहीं केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि हरियाणा के पुआल प्रबंधन की स्थिति Punjab की तुलना में काफी बेहतर है। पर्यावरण मंत्रालय द्वारा जारी इस बयान में कहा गया कि 15 अक्टूबर तक पिछले साल की तुलना में आग की घटनाओं का रुझान कम था, लेकिन अब यह तेजी से बढ़ने लगा है। विशेषकर Punjab में यह स्थिति ज्यादा खतरनाक होने लगी है। केंद्र ने Punjab के मुख्य सचिव को आग की घटनाओं की बढ़ती दर को नियंत्रित करने और पिछले साल की तुलना में राज्य में खेतों में आग के मामलों में 50% की कमी सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। इसके अलावा Punjab और हरियाणा में फसल अवशेषण प्रबंधन मशीनों की डिलीवरी पर देरी पर भी उन्होंने चिंता व्यक्त की है। Punjab, हरियाणा, दिल्ली जैसे राज्यों में धान की पराली जलाने से प्रदूषण का स्तर जो है वो बढ़ने लगा है। गेहूं और सब्जियों की तैयारी पहले से करने के लिए फसल के अवशेषणों को जल्दी से हटाने के लिए किसान अपने खेतों में आग लगा देते हैं। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक Punjab और हरियाणा में सालाना लगभग 27 मिलियन टन धान की पुआल पैदा होती है, जिसमें लगभग 6.4 मिलियन टन का प्रबंधन नहीं किया जाता है। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के अनुसार Punjab ने पिछले साल 15 सितंबर को 30 नवंबर के बीच इकहत्तर हजार तीन सौ चार खेत में आग लगी थी और 2020 के इस अवधि में 8002 खेत में आग लगाई गई थी। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से पराली जलाना एक अहम मुद्दा बन गया है। केजरीवाल पहले इसे लेकर Congress पर निशाना साधते थे, कहते थे Congress की सरकार थी उस वक्त और कहते थे कि वहाँ पर किसी तरीके के कदम नहीं उठाए जा रहे हैं, कड़े कदम नहीं उठाए जा रहे हैं, कुछ किया नहीं जा रहा है। लेकिन अब जो है इस पूरे मामले पर आप देख सकते हैं कि Anil Vij ने भी अब टिप्पणी की है। उन्होंने भी कहा है कि केजरीवाल को ध्यान देने की जरूरत है, उन्हें समझने की जरूरत है कि अब ये गला फाड़ रहे थे पहले दिल्ली में बैठकर, लेकिन अब Punjab में इनकी सरकार है तो Punjab में इन्हें कार्रवाई करनी चाहिए। Punjab में इन्हें ध्यान अब देना चाहिए कि किस तरीके से मामले को हैंडल किया जा सकता है। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है वो बड़े विस्तार से बताया है कि ये पूरा मामला क्या है और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।